हेलो दोस्तों, आप सभी के साथ बात करेंगे यहाँ पर fineotex chemical के बारे में। इस कंपनी के अंदर जो लेटेस्ट अपडेट आ रहा है वो यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। एंड दोस्तों, इस कंपनी का फंडामेंटली Analysis करेंगे जिससे आपको डिसीजन प्रॉपर लेने में हेल्प हो, क्योंकि काफ़ी निवेशक यहाँ पर कमेंट में पूछ रहे थे कि सर ये स्टॉक अभी थोड़ा परफॉर्म नहीं किया है और लगातार इसमें कोई तेज़ी देखने को नहीं मिल रही है। कोई पूछता है कि हमने महंगे वैल्यूएशन पर ख़रीदा है और आपको यहाँ पर बिजनेस के बारे में एंड कंपनी के कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग पॉइंट है जो Fundamental Analysis में परफेक्ट बैठे हैं, वो मैं आपको बताऊंगा। आप पॉइंट टू पॉइंट देखना, आपके पास शेयर हो तो ज़रूर अंडरस्टैंडिंग करना। देखिए, आप जितना नॉलेज कलेक्ट करेंगे उतना आपके लिए अच्छा रहेगा और आप अच्छे से कुछ सीख पाएंगे नया, और आपको ज़रूर इस वीडियो में कुछ नई चीज़ें देखने को मिलेगी, आप देख लेना। वीडियो अच्छा लगे तो ही दोस्तों लाइक सब्सक्राइब करना एंड कमेंट में बताइए आपको इंटरेस्टिंग यहाँ पर टॉपिक पर वीडियो चाहते हो तो। और आने वाले कुछ मेरे अभी वीडियो भी है जो मैं केमिकल स्टॉक के बारे में बात करने वाला हूँ आज ही, तो अंडरस्टैंडिंग आप कर सकते हैं देखकर। तो सबसे पहले स्टार्टिंग करेंगे fineotex chemical के बैलेंस शीट से। अभी बैलेंस शीट दो तरीके की रहती है, देखिए, एक तो कंसोलिडेटेड रहती है और स्टैंडअलोन। आपको नहीं पता तो अंडरस्टैंडिंग करना दो तरीके से। एक यहाँ पर स्टैंडअलोन वाली खुद ये कंपनी जो है ना fineotex chemical उसकी, और जो कंसोलिडेट होती है ना उसके साथ जो यहाँ पर कंपनीज काम करते हैं और उससे कमाई जो भी यहाँ पर जनरेट होता है क्या, वो एक होती है, वो एक कंसोलिडेट है। तो पहले मैं आपको स्टैंडअलोन दिखाता हूँ, ज़्यादा कोई डिफरेंट नहीं होता है, बिल्कुल सेम सेम ही होते हैं। हम यहाँ पर पहले बात करेंगे, देखिए सबसे इंटरेस्टिंग पॉइंट आपको बता देता हूँ, वो है देखिए रिजर्व फंड। अभी रिजर्व फंड आप बोलेंगे सर देखना क्यों चाहिए, उसके पीछे का सबसे बड़ा रीज़न बताता हूँ कि रिजर्व फंड एक ऐसा टॉपिक है जिससे यहाँ पर बैलेंस शीट स्ट्रांग बनती है। एंड आपको बता दूं ये रिजर्व फंड कलेक्ट कहाँ से होता है, बढ़ता कैसे है, ये परसेंटेज होता है प्रॉफिट का हर ईयरली बेसिस पर, पर ईयरली कंपनी को अपना यहाँ पर रिजर्व फंड में प-, जो प्रॉफिट का परसेंटेज शेयर जो होता है देना पड़ता है और उसी से आपको पता चलता है। एंड आप पिछले समय से देखेंगे, जैसे कि 2000 यहाँ पर 18 से 2018 से रिजर्व फंड कितना था, 98 करोड़ से वो बढ़कर इस बार कितना हो गया 199 करोड़। यानी कि कंपनी का आप देखिए पिछले लगातार यहाँ पर सालों से क्या हो रहा है, रिजर्व फंड बढ़ रहा है, मीन्स ये कंपनी प्रॉफिटेबल है, ये समझ में आता है। ये हो गया एक पॉइंट रिजर्व फंड का बैलेंस शीट का। नेक्स्ट है देखिए इसकी long term borrowing. Short term मैं नहीं देखता, मैं आपको पहले बता दूं, मैं लॉन्ग टर्म के बारे में ही बोरोइंग देख लेता हूं। तो अभी fineotex chemical के अंदर एक भी रुपए का कर्जा नहीं है लॉन्ग टर्म के अंदर। ये एक सबसे फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग पॉइंट है और ये देखा कीजिए। नेक्स्ट है देखिए, यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा कैश, कैश कितना है इस कंपनी के पास वो यहाँ पर हम देखते हैं। कैश के बारे में बात करें तो इसके पास पिछले यहाँ पर 2019 में कितना था, खाली 2 करोड़ का, बाद में 11 करोड़ और आज 23 करोड़ का कैश है इसके पास। कर्जा तो कुछ भी नहीं, कैश भी ज़्यादा है, बोल तो घबराने की ज़रूरत नहीं इस कंपनी में। ये क्या हो गया बैलेंस शीट, इंटरेस्टिंग पॉइंट है, खाली मैंने 3 बताए। अभी मैं आऊँगा आपको जो बताना चाहता था कि आशीष कचोलिया जी ने 3 बार कैसे शेयर खरीदे क्या है वो देखेंगे, और उसके बाद में और कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें भी अंडरस्टैंडिंग कर लेते हैं। यहाँ पर दोस्तों हम यहाँ पर देख रहे हैं क्या, तो आशीष कचोलिया जी का पोर्टफोलियो, उनके पास अभी 48 स्टेक है, बोल तो 48 कंपनीज के शेयर्स है। और अब मैं आपको बताता हूँ कि क्या-क्या इस कंपनी में हुआ और 3 बार किस तरीके से स्टेक यहाँ पर बढ़ाया गया है। ऐसा नहीं कि ये पॉइंट हमारे लिए इम्पोर्टेंट नहीं है, मैं आपको इससे क्या बता रहा हूँ कि देखिए कोई भी रहने दो, मैं नहीं कहता कि उनके पास ज़्यादा पैसा है वो बहुत अमीर है, ऐसा नहीं है, अमीर रहने दो, बट कोई भी रहने दो, चाहे हम भी अमीर होंगे तो ऐसा पैसा वेस्ट नहीं करेंगे ना। हमें पता हो उस कंपनी में वैल्यू हो और हम देख रहे हैं ना, फंडामेंटल देखकर डिसीजन ले रहे हैं, ऐसा नहीं कि किसी ने खरीदा बोलकर खरीद रहा है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप जैसे देखेंगे तो fineotex chemical के अंदर आशीष कचोलिया जी ने यहाँ पर पहले खरीदा मार्च 2022 में 1.84 का परसेंट स्टेक यहाँ पर खरीदा। उसके बाद में यहाँ पर आप दोस्तों नेक्स्ट देखेंगे तो जून महीने में 2022 को स्टेक बढ़कर कितना हो गया 1.93, जो यहाँ पर पिछले बार कितना था 1.48, और वो आगे बढ़कर अभी ये सितंबर महीने में 2022 को कितना हो गया है 2.64, यानी कि उन्होंने लगातार कंपनी को इम्प्रूवमेंट को ऑब्जर्व कर कर इस कंपनी में निवेश किया है। और मैं ऐसे ही नहीं बात करता किसी कंपनी के बारे में उसके अंदर कुछ दिखाई दे तो ही, क्योंकि मेरा काम है कि आपको ईमानदारी से सभी चीज़ें बताई जाए, क्योंकि आज की बात नहीं, मैं लॉन्ग टर्म के लिए यहाँ पर रहना चाहता हूँ यूट्यूब में, तो आपको यहाँ पर सही तो बताना पड़ेगा। देखिए फैक्ट्स एंड फिगर्स आपके आगे प्रेजेंट करने ही चाहिए, चाहे कंपनी बुरी हो या अच्छी, वो बताना चाहिए। तो ये अभी यहाँ पर हमने डिस्कस किया पोर्टफोलियो के बारे में, और कुल मिलाकर उनके पास देखिए 99 करोड़ रुपए का निवेश यहाँ पर fineotex chemical में अवेलेबल है। अभी यहाँ पर हम बात करेंगे इस कंपनी के थोड़े बिजनेस के बारे में। बिजनेस में क्या-क्या वैल्यू है, इसका बिजनेस कितने देशों में है, कैसा बिजनेस है, सब कुछ। देखिए Fineotex chemical incorporated in 1979। Fineotex chemical is engage in the business of the manufacturing speciality chemicals, textile, construction, water treatments, fertilizers, leathers and paint industry. ये हो गया इसके बिजनेस के बारे में। अभी देखिए leading chemical manufacturing Fineotex group Is a one of the leading manufacturer of chemical for textile, construction, या भी मैंने जैसे बताया वो सेक्टर्स। अभी एक और एक इंटरेस्टिंग बात कि इसके प्रोडक्ट fineotex chemical के पास आपको बता दूं 450 प्रोडक्ट है। आप थोड़ा अंडरस्टैंडिंग इस चीज़ को करना देखिए कितने मोर देन 450 प्रोडक्ट्स अवेलेबल है, कैटेगरीज इसके पास है एंड ये सभी यहाँ पर सेक्टर में यूज़ होते हैं। डाइवर्सिफाई बिजनेस है इसका बहुत अच्छे से। एंड जियोग्राफिक स्प्लिट देखेंगे तो यहाँ पर इसके पास है, आप देख सकते हैं कितने 100 dealers India and international level पर है कितने, तो इनके पास देखिए सत्तर देशों में कितना, सत्तर देशों में इसका बिजनेस चलता है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि fineotex chemical का पावर कितना है। एंड अभी यहाँ पर मैं और एक चीज़ पर आना चाहूँगा, जो बिजनेस कौन से देशों में चलता है, तो Brazil, Bangladesh, Germany, Indonesia, Malaysia, Singapore, यहाँ पर सीरिया, थाईलैंड, यूएसए, ऐसे अलग-अलग देशों में। ये बहुत कुछ नॉलेज वाली चीज़ें हैं और आप देखेंगे तो बहुत कुछ कमाई के लिए आपको इस कंपनी में इंटरेस्ट भी आएगा। अभी यहाँ पर आप देखिए डोमेस्टिक लेवल पर जो इसकी कमाई है उसके अंदर 73% वेटेज है डोमेस्टिक यानी इंडिया से, और एक्सपोर्ट जो यहाँ पर एक कंपनी करती है वो है 27% का, मीन्स ये 100% रेवेन्यू के सोर्स इसके एक्सप्लेन किए गए। मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ आप देखेंगे तो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा इनके पास दो प्लांट है और यहाँ पर एक्सप्लेन किए गए उनके तरफ से, मुंबई में भी है और यहाँ पर अमरनाथ, अमरनाथ में भी एक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं दो प्लेसेस उन्होंने मेंशन किए हैं, आप यहाँ पर देखकर अंडरस्टैंडिंग कर सकते हैं। अभी सब्सिडीज़ की बात करें तो फिनोलेक्स, अ, यहाँ पर मलेशिया लिमिटेड भी है, ऐसे बहुत से इनके पास कंपनीज की रेंज है। बोलकर ही इनके कंसोलिडेटेड रिजल्ट भी आते हैं, कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट भी अवेलेबल है। ये हो गए देखिए सभी पॉइंट। और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो हम हर वक्त उसको नोट करते हैं वो है देखिए इस कंपनी के अंदर की शेयर होल्डिंग। हमें जो सपोर्ट करने वाली चीज़ है ना इस कंपनी में निवेश करने के लिए, वो आप यहाँ पर ऑब्जर्व कर सकते हैं। जो मार्च में 64.82% स्टेक था वो बढ़कर 64.94 और वो 64 पॉइंट से बढ़कर 97, मीन्स ज़बरदस्त तरीके से वैल्यू है, बोलकर पैसा इसमें बनने के चांसेस अच्छे हैं। अभी लास्ट डिसीजन वो आप अपने मर्जी से ले सकते हैं, मेरा तो काम था आपको जो डिटेल्स थे वो बताना। Fundamental Analysis के यही पॉइंट है देखिए, बाकी कोई ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड चीज़ों को आप ज़्यादा फोकस में रखने की ज़रूरत नहीं है। जो हम ऑब्जर्व करते वही आपको बताया, बस आपकी अभी मर्जी, आप ज़्यादा चाहते तो आप फर्दर स्टडी कर सकते हैं। Thank you so much.